हेलो दोस्तों, आज मैं आप सबके साथ शेयर करने जा रही हूँ रात की bachi hui roti का टेस्टी और हेल्दी नाश्ता। उम्मीद करती हूँ पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा। ज़्यादा बकबक न करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये देखिए दोस्तों, मैंने रात की बची हुई तीन रोटी लिया है। आपके पास दो है, दस है, जितना भी हो उसका यूज इस तरीके से कर सकते हैं। रोटी को हम रफली तोड़ लेंगे। ये देखिए दोस्तों, रोटी को मैंने तोड़ लिया है। मिक्सी जार में रखकर रोटी का चूरा बना लेंगे ग्राइंड करके। आपको एक और तरीका बताएंगे रोटी का चूरा बनाने का, तो वीडियो को स्किप न करते हुए फुल वॉच कीजिएगा। रोटी का दो टुकड़ा उठाएंगे और हाथ से इस तरीके से मसलते हुए बारीक चूरा बना लेंगे। आप रोटी का चूरा बनाकर बच्चों को भी खिला सकते हैं। सेंधा नमक या फिर गुड़, चीनी, कोई भी चीज़ मिलाकर छः महीने, आठ महीने, साल भर के बच्चे होते हैं ना, उसको बहुत चाव से खाते हैं। अगर विश्वास नहीं हो रहा तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये देखिए दोस्तों, अब हम ग्राइंड कर लेते हैं। आपको मैंने दोनों तरीका बताया है चूरा बनाने का रोटी का, जो आसान लगे वो बनाइएगा। बहुत लोग के पास मिक्सी नहीं होते हैं तो आप हाथ से भी रोटी का चूरा बना सकते हैं। बासी रोटी रहता है ना तो आसानी से चूरा बन जाते हैं। अब मिक्सी जार में से बाहर निकाल लेते हैं रोटी का चूरा को। देखिए दोस्तों, रोटी का चूरा रेडी है। और मैंने लिया है अनियन, अदरक और ग्रीन चिल्ली, तीनों को बारीक काट लेंगे। बारीक ही काटना है, लंबा लंबा नहीं काटिएगा दोस्तों। मैंने प्याज, ग्रीन चिल्ली और अनियन, अदरक को बारीक काट कर ले लिया है। अब चलते हैं, कढ़ाई को गैस पर रखेंगे, फ्लेम को ऑन कर लेंगे। पीनट डालकर भून लेंगे। तेल के साथ पीनट बहुत जल्दी और अच्छे से भुन जाता है, तो आप इसी तरीके से भुनिए। ये रोटी का चूरा बनाकर खा लेंगे ना दोस्तों, उपमा पोहा को भूल जाएंगे। इतना टेस्टी रेसिपी है, वो भी रात की bachi hui roti का। तो एक बार ज़रूर बनाकर ट्राई कीजिएगा। पीनट भुन गया है, हम बाहर निकाल लेते हैं। अब इसी कढ़ाई में थोड़ा सा और तेल डालेंगे। डालेंगे जीरा, ग्रीन चिल्ली बारीक कटी हुई, अदरक और अनियन, तीनों को गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेंगे।
ये देखिए दोस्तों, प्याज ऑलमोस्ट भुन गया है। अब हम ऐड कर देंगे स्वाद अनुसार नमक, वन स्पून चीनी और हाफ नींबू का जूस। आप जूस के जगह आमचूर पाउडर ले सकते हैं। दो से दस सेकेंड मिक्स कर लेंगे। देखिए दोस्तों, मिक्स हो गया है। अब हम ऐड करेंगे रोटी का बना हुआ चूरा। बहुत टेस्टी और हेल्दी रेसिपी है दोस्तों, एक बार बना कर देखिएगा। अच्छे तरीके से अब हम एक से दो मिनट मिक्स कर लेंगे। आप रोटी का चूरा इस तरीके से बनाकर बच्चों को टिफ़िन में दे सकते हैं, खुद भी इंजॉय कर सकते हैं। बहुत आसानी से चटपटा नाश्ता रेडी हो गया है। वीडियो पसंद आया हो तो क्या करना है दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट। अब हम ऐड करेंगे भुना हुआ पीनट। पीनट डाल के हमको ज़्यादा नहीं भूनना है, सिर्फ मिक्स कर कर गैस को बंद कर देना है। अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे दस से बीस सेकेंड। ये देखिए दोस्तों, रोटी का चटपटा नाश्ता रेडी है। रात की bachi hui roti का सुबह में इतना टेस्टी नाश्ता आप किसी को बनाकर खिला देंगे तो विश्वास ही नहीं करेगा, सब बोलेंगे पोहा है, पोहा जैसा ही लग रहा है। क्यों दोस्तों, है ना? इसी तरीके से बनाइए और एंजॉय कीजिए। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ अपने इस क्रिएटर का सपोर्ट कीजिएगा, ताकि इसी तरीके का सिंपल और डिलीशियस वीडियो आप लोग के बीच लेके आओ और आप लोग एंजॉय करें। हम बॉल में निकाल कर एंजॉय करेंगे। ये देखिए दोस्तों, कितना अच्छा टेस्टी और हेल्दी रेसिपी है, नाश्ता ब्रेकफास्ट रेडी है। वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट कर दीजिएगा। इसी तरीके से बनाइए और एंजॉय कीजिए। अपना अनुभव हमारे साथ शेयर कीजिएगा। Thanks for watching, have a nice day दोस्तों। Bye bye.